आज मैं बनाने वाला हूँ थोड़ा सा हट के palak curry with egg. तो बगैर टाइम वेस्ट किए बनाते हैं इसे। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? palak curry बनाने के लिए मैंने लिया है ताज़ा palak 500 ग्राम, जिसे हम spinach भी बोलते हैं। इसे बनाने के लिए मैं थोड़ा सा गांव का स्टाइल और थोड़ा सा ट्रेडिशनल स्टाइल भी ऐड करूँगा। इसमें मेथी का पत्ता और थोड़ा सा सोया और धनिया का पत्ता लिया है और अब हम इसे काट लेंगे। और एक साइड में मैंने पानी रखा था गर्म होने के लिए, तो पानी अब गर्म हो गया है और इस गर्म पानी में हम डालेंगे palak, जो कि साथ में मेथी का पत्ता और सोया धनिया का पत्ता तीनों एक ही में मिक्स है, तो इसे हम साथ में ही डालेंगे। और पानी हम ज़्यादा नहीं डालेंगे, पानी थोड़ा सा डालेंगे। मैंने palak बॉईल करने के लिए पानी इसलिए कम डाला क्योंकि palak ऑटोमेटिक ही पानी छोड़ देता है। तो मैं इसको पाँच से छः मिनट तक बॉईल करूँगा और उसके बाद मैं इसको फायर से हटा दूँगा, क्योंकि हमें इस palak का भी प्यूरी बनाना है। Palak अब पूरी तरह से बॉयल हो चुका है। अब हम इसको फायर से हटा लेंगे। इसके बाद मैं ऑयल डालूँगा ओनियन सोटे करने के लिए। तो अब हमारा ऑयल गर्म हो गया है। अब इसमें स्लाइस किया हुआ ओनियन डालेंगे और साथ में ग्रीन चिली भी डाल देंगे और इसे चलाएंगे और तब तक चलाते रहेंगे जब तक कि अच्छे से सोटे ना हो जाए। मैं इस ओनियन को लगातार चलाता रहूँगा क्योंकि अगर ऐसा नहीं होगा तो ओनियन जल भी सकता है। तो अच्छा यही होगा कि हम इसको लगातार चलाते रहें। मैंने इस ओनियन को सिर्फ सोटे किया हुआ है, ना कि पूरी तरह से कुक। तो हम इसको ब्लेंड कर लेते हैं। जिस कढ़ाई में मैंने ओनियन सोटे किया था उसी में मैं थोड़ा सा ऑयल और ऐड करूँगा और उसको मैं गर्म होने तक वेट करता हूँ। तो ऑयल गर्म हो गया है। इसमें मैं थोड़ा सा चॉप किया हुआ गार्लिक, दो सूखा हुआ लाल मिर्च, जीरा और मेथी का दाना डाला है। मैंने एक टोमेटो बॉईल किया था और उसका मैंने प्यूरी बना दिया और उसी प्यूरी को मैं इधर एक टोमेटो के साथ डाल रहा हूँ।
हमें इसे कुछ टाइम तक चलाना होगा। मैंने टोमेटो प्यूरी को इसलिए पहले डाला है क्योंकि इस तड़के के साथ सारा फ्लेवर इस टोमेटो में चला जाएगा और टोमेटो अच्छे से कुक हो जाएगा। इसका फ्लेवर आने के लिए कम से कम हम दो से तीन मिनट तक इसको चलाते रहेंगे। अब टोमेटो प्यूरी पूरी तरह से कुक हो चुका है। तो इसके बाद हम ब्लेंड किया हुआ ओनियन और उसी के साथ मैं चिल्ली भी ब्लेंड किया था, तो इसको हम इसमें डाल देते हैं और इसको हम कुछ टाइम तक चलाएंगे। ओनियन के साथ मैंने एक कप मिल्क भी डाल दिया था ब्लेंड करने के लिए। ओनियन को हम तब तक चलाते रहेंगे जब तक कि उसका कच्चापन ख़त्म ना हो जाए। इसी के साथ मैं धनिया पाउडर, जीरा पाउडर और हल्दी पाउडर का पेस्ट भी डाल देता हूँ और मैं इसका पूरा डिटेल डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूँगा। अब इसमें मसाले के साथ साथ ओनियन भी पूरी तरह से कुक हो गया है और अब वक्त आता है पालक के प्यूरी को इसमें डालने का। तो हम पालक के प्यूरी को इसमें डाल देते हैं और थोड़ा सा पानी डाल करके पालक के प्यूरी को अच्छी तरह से उसमें से निकाल लेना है और इसमें डाल देना है और इसको हल्के हल्के हाथों से मिलाना है। आप लोगों ने देखा होगा अक्सर किसी चीज़ का पेस्ट हम पकाते हैं तो वह बुलबुले भी छोड़ते हैं, इसलिए मैं इसको हल्के हाथों से मिक्स कर रहा हूँ। मैं इसमें थोड़ा सा और नमक डाल देता हूँ और थोड़ा सा पानी।
अब इसमें एक चम्मच वाइट सॉस डाल देता हूँ, जिससे इसका टेस्ट और भी अच्छा हो जाता है। मैंने वाइट सॉस को पहले से ही तैयार कर लिया था। इसे कुछ देर तक ऐसे ही चलाना होगा। मैंने पहले ही अंडे को बॉईल कर लिया था और बाद में उसको फ्राई कर लिया और अब हम इसको इसमें डालेंगे वन बाय वन और इसको मिक्स करेंगे। और हमें ये भी ख्याल रखना होगा कि उससे पहले हम किसी से होल करेंगे या फिर किसी नाइफ की सहायता से हम उसको फाड़ देंगे ताकि वो बाद में फूल करके फट ना जाए। और अब मैं इसको फायर से हटा लेता हूँ। अब palak curry with egg बनकर रेडी है।